नमस्कार मैं नरेंदर सिंग्मान, लेक्टरर पॉलिटिकल साइंस, गौर्रमेंट सिनिस केंडी स्कूल लोहारी, पानीपत एजुकेशन डिपार्टमेंट, गौर्रमेंट अभरियाना आज उसे टेली कास्ट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ प्रियविद्यार्थियों, आज हम कक्षिया ग्यारमी का राजनिती विज्ञान विश्या पढ़ेंगे राजनिती विज्ञान विश्या के अंतरगत जो आपका, आपकी पाठ्य पुस्तक है राजनितिक सिधान उसका चोथा ध्याई अर्थार्त सामाजिक न्याई सामाजिक न्याई उपविसे उपर चर्चा करेंगे सामाजिक न्याई भाग एक हम पहले पढ़ चुके हैं आज हम सामाजिक न्याई भाग दो के बारे में पढ़ेंगे प्रिय विद्यार्थियो आज का व्याख्यान रहेगा वो न्याय के विभिन बक्स के बारे में और रोल्स का जो अज्ञानता का आवरन सी दान्त है उसके संदर में प्रियविद्यार्थियों आज के व्यक्यान का मुख्यों देशे आपको इस पार्ट का प्रिक्षा प्योगिया ध्यन करवाना है जिस तरह से सामाजिक नए भाग एक का मुख्यों देशे था उसी के साथ साथ में इस व्यक्यान का मुख्यों देशे यह भी रहेगा कि आप सामाजिक नए की अच्छे से जानकारी लेश के और सामाजिक जीवन में आप दूसरों के साथ नए कर सके और दूसरों से स्वम के लिए भी नए की मांग कर सके नए ले सके यह भी हमारे इस व्य व्यख्यान का मुख्योदे से रहेगा। आज के व्यख्यान का जो अक्षयत्त रहेगा जिने हम निमन बिद्वों पर चर्चा करेंगे। हम नियाए की बात कर रहे हैं सामाजी की नियाए की बात कर रहे हैं और सामाजी की नियाए की अंतरगत सामाजी की नियाए को देने की और नियाए को देने की मुख्य जिम्मेदारी हमारी नियाए पालिका की है और सर्वोच नियाले का लोगो जो है वो आप अपनी सक्रीन के पर देख रहे हैं इस ये सरवोच नेल है जिसके उपर नियाए करने की जिम्मेदारी है प्यारे बच्चों हमने भाग एक पढ़ा और समाजिक नियाए बाग एक के अंदर हमने उसके अर्थ को अच्छे से समझने का प्रियास किया और उसके आधार पर हम कह सकते हैं भाग एक किसी के साथ वह समाजिक नियाए है योग्यता कोशल मेहनत काम की कठिनता के आधार पर सबको उनका वाजिब हिस्सा मिलना चाहिए वह समाजिक नियाए है विशेश जुरूरत वाले व्यक्तियों को बराबरी पर लाने के लिए विशेश सुविधाएं दी जानी चाहिए व वहवी सामाजिक नये हैं, तो सामाजिक नये के अर्थ में हमने ये सब जानकारी ली थी पिछले वैख्यान के अंदर, और अभी हम बात करेंगे नये के पक्ष के बारे में, कौन-कौन से पक्ष, वैधानिक पक्ष, राजनतिक नये, सामाजिक नये, और आर्थिक नये, हैं जो अक्सर ने नैलों के अंदर स्थापित मिलती है जिसके आखों पर पटी बंदी रहती है और हाथ में तराजू हैं द्याई के लिए प्रिविद्यार्थियों अभी-भी हमने बात की थी कि विशेश जरूरतों का विशेश ख्याम रखा जाएं विशेश सुई धाएं द के लोगों को विशेश सुई धाएं दे करके समाज में बराबरी पर लाने का प्रियास करना चाहिए और ये कारिये किसका है कौन करता है ये नियाई-पालिका का है और नियाई-पालिका सब को अगर एक समान देखेगी किसी के साथ किसी प्रगारगा बेदभाव नहीं सबस्माज करने, तो जो विशेश जरूरते हैं उसका पता कैसे चलेगा, कैसे पते चलेगा कि ये दरष्टिहिन विद्यारतियं सक्तिरिक्त समय क्या हों सकता है और विशेश जरूरतों को देखने के लिए हमें आज़ों से पती को खोलना होगा, ताकि समाज में नियाई- स्थापना की जासके एक न्याय पूर्ण स्थापित किया जासके प्रिया विद्यार्थियों अभी हम बात करते हैं न्याय का सबसे पहला जो वैधानिक पक्स है अर्थार्थ वैधानिक न्याय है वैधानिक न्याय का मुख्य अर्थ कानून के अनुसार न्याय है इस धार्ण में कानून का वैद या नियाय संगत होना विश्यक नहीं है जब कि कुछ लोगों के अनुसार कानून अगर नियाय संगत होगा तो वह कानून बिना सक्ति के भी लागू किया जा सकता है और अगर नियाय संगत नहीं होगा तो सरकार को किसी भी कानून को लागू करने में बड बनती है, संस्थाएं बनती हैं, तो जब वोट के मादियम से सरकार बनती है, वो सरकार अगर इस तरह का कानून पास करेगी, जो जनता के अनुसार वो सही नहीं है, नियाय संगत जनता को नहीं लगता है, तो जनता उसका विरोध करके, आने वाले चुनाव के अंदर, उसके विपक्स में वोट दे करके, उस सरकार को हरा सकती है, तो इसलिए कुछ व्यक्तियों का मत ये है, कि नियाय संगत होना चाहिए कानून, कानून नियाय संगत होगा, तो सहर्स, खुसी-खुसी, जनता उसको अपने उपर लागू करती है, उसकी पालना करती है, लेकिन अगर कानून निया संगत नहीं होगा, किसी विशेश व्यक्तियों के लिए अगर कानून बनाए जाएंगे, तो उन कानूनों को जनता स्वीकार नहीं करती, और उनको लागू करने में सरकार को बहुत कष्ट जहलने पड़ते हैं, सरकार बहुत आसानी से उनको लागू नहीं कर स तो इसलिए क्योंकि लोगतांतरिक सरकारे हैं, अगर तानासाही सरकार होती तो कोई भी कानून हो, उसका वैद और अवैद होने का मतलब भी नहीं होता, कानून है और वो होता तो वैद ही है, जनता उसका साथ दे, जनता के पक्स में है, विपक्स में उससे कोई लेना देना अगर नियाई संगत होना आवशक है अगर कानून नियाई संगत होगा तो जनता उसको लागू करने में किसी परकार का कश्ट नहीं होता असानी से वो लागू हो सकते हैं अगर नियाई संगत नहीं होगा तो उसको लागू करने में काफी प्रेसानी का सामना करना पड़ता है लेकिन इसका सीधा असारत प्यारे वेचों ये है कि कानून के अनुसार जो है तो वो न्याए है और जो कानून के अनुसार नहीं है तो वो अन्याए है अर्थारत कानून से ही देखना है न्याए और अन्याए को कानून संगत है कानून के अनुसार है तो क्या है न्याए और जो कानून के अनुसार नहीं है जो गैर कानून ही है तो वो क्या है वो अन्याए है कानून न्याए संगत है कि नहीं इससे कोई लेना देना नहीं है बलके सरल से सब्दों में कह सकते हैं कि कानून के अनुसार है व वैधानिक न्याय की कुछ अन्य सरते हैं जो इस तरीके से हैं कानुनों का न्याय पूर्ण होना आविशक है। जनता के साथ नहीं की जा सकती, एक लिमिट में की जा सकती है, जबरदस्ती करने की भी कुछ सिमाई होती है, लोकतांतरिक सरकारों के अंदर, तो इसलिए सकती का परियोग करके किसी भी कानुन को लागू करना बड़ा मुश्किल होता है, इसलिए कानुनों का न्याय किसी के भी विरोध में ना हो, किसी को भी किसी परकार की प्रेशानी ना खड़ी करे, किसी को समस्या किसी के लिए पैदा ना करे कोई भी कानुन, कानुन ऐसा नहीं होना चाहिए, कानुन ऐसा हो जो पूरे देश की और पूरे समाज की बलाई के लिए बनाए जाएं, तो उ कोई भी कानून बना सकती है, जन्ता को उनकी अनुपालना करनी पड़ती है, लेकिन फिर भी लोगतांतिरिक सरकारों के अंदर कानून का न्यायपूर्ण होना आवशक है। किसी अमीर और गरीब का वेदभाव ना हो, कानून के समक्ष सभी एक समान होने चाहिए और कानून सबको समान सुरक्षा दे, समान सरक्षन दे, किसी को कष्ट है, किसी को प्रेशानी है, तो वो कानून का सहरा लेकरके न्यायपूर्ण की सरण में जा सकता है, और न्यायपू ले तो इसलिए कानून के समक्स समानता होनी चाहिए और कानून की समान सुरक्षा भी होनी चाहिए सभी के ओपर कानून लागो होना चाहिए कि गरीब आदमी ने जो अपराद किया है एक अमीर आदमी ने वही अपराद किया है तो दोनों को एक समान सजा मिलनी चाहिए ऐसा व्यवस्ता नहीं होनी चाहिए कि अमीर आदमी पैसे के दम पर उपर से उपर नैलों में जागर के नैलों के कमजोरी का फाइदा उठागर के कानूनों से तोड मरोड करवागर के वो जो है किसी तरह से कानून की नजर से बस निकले और गरीब आदमी के पास क्योंकि बहुत ज़्यादा संसादन नहीं होते हैं और उसको पकड़ करके जेल की कोठरी के अंदर बंद कर दिया जाए और उसके किसी प्रकार की सुनवाई ना हो जबकि अपराद तो दोनों ने एक ही किया है एक जैसा नहीं होना चाहिए अर्थालत कानून सब के लिए एक समान होना चाह ये कानून लागू करने वाली जो पर नाली है जो सरस्थाएं है वो एक समान रुप से सब के अपर लागू की जाए उनमें किसी परकार का भेदवाव ना हो ये भी आवशक है सामाजी वैधानी के न्याए के लिए प्रिय विद्यार्तियों एक बहुत आवशक है मित वेई न्याए व्यवस्था हम पहले भी बात करें थे कि अगर कानून व्यवस्था बहुत खर्चिली होगी तो गरीब आदमी को न्याए की उमीद नहीं है कहां से वो न्याए ले सकता है अगर बहुत ज़्यादा की उमीद नहीं कर सकता, गरीब आदमी को न्याय तब मिल सकता है जब न्याय जो है बहुत कम खर्चे पर उपलब्द हो और उतना खर्चा भी गरीब आदमी कर सके, इतना सक्सम हो गरीब आदमी के न्याय के लिए वो न्यायलों में जा सके, उनकी खर्चे वहन कर सके, वकिलो अमिर अदमी के पक्स में फैसले होंगे, तो वो क्या नाय हुआ नाय की वास्तों में आऊ सकता, अगर किसी को है, तो वो गरीब आदमी को है। गरीब आद्मी के साथ सबसे ज्यादा अन्याई के समाज रहती है समय गरीब आद्मी ऊहुआ होगा और गरीब आद्मी के पास इतने संसादन नहीं है लो जा या कर शकर करें ऽिया का वेश भी सिंधी उपने लिए प्रणाड़ी का भी हो होना आवश्यक है कम खर्चे में नयाई सब के लिए उपलब्द होना चाहिए शरलता से कुषल और सवतंत्र नयाई पालिका होनी चाहिए नयाई पालिका कुषन भीयो सक्सम भीयो सवतंत्र भीयो कि बहुत क्योंकि भाग एक में हम बात कर रहे थे कि भगवान के बाद अगर किसी पर सबसे ज़्यादा विश्वास जन्दा को होता है तो वो न्याए पालिका पर होता है और गरीब आदमी क्या कर सकता है गरीब आदमी नैले में जा सकता है और नैले में जागर के वो न्याए की मांग कर सकता है और उसको नयाय मिले और नयाय कब मिलेगा वो तब मिलेगा जब नयाय पाली का सोतंतर होगी निस्पक्स होगी उस पर किसी परकार का दबाव परवाव नहीं होगा किसी परकार के परलोभन में नहीं होगे और वो कुशल भी होगी पूरे तरीके से तब जागर के ग आगू तो कारिय पालिकाने करना है, बनाना विदान पालिकाने है, लेकिन कानून वो गरीब आदमियों को किसी परकार का दुख दर्द तो नहीं है उन कानून से, वो कानून किसी विशेस वरग या विशेस लोगों के लिए तो नहीं बनाया गया है, किस तरीके से वो कानून बना है उन सब की वैदता और अवैदता के संदर में जो फैसला है वो न्याई पालिका ही करती है तो इसलिए न्याई पालिका सोतंतर और निश्वक्स होनी चाहिए कुशल होनी चाहिए सकस्ब होनी चाहिए अब प्रिया विद्यारतियों हम बात करते हैं सामाजिक न्याए की सामाजिक न्याए सामाजिक न्याए का सीधा सार्थ है सामाजिक के अंदर जितने व्यक्ति रहते हैं उन सब के साथ न्याए हो सब एक समान हो वहाँ पर उंच नीच नाम की कोई चीज समाज के अंदर नहीं होनी चाहिए तो समाजिक नयाई से भी प्रह किसी भी देश में रह रहे व्यक्तियों से जनम जाती धरम लिंग अक्षेत्र नसल आदी के आधार पर किसी परकार का बेदभाव नहीं होना चाहिए सब एक समान हो तब ही जाकर के उसको समाजिक नयाई कहेंगे किसी भी विशे सुरक के साथ कोई बेदभाव ना हो कोई उंच नीच ना हो सरह सब्दों में समाज के अंदर वो समाजिक नयाई है जहां पर उंच नीच है समाज के अंदर वहां पर समाजिक नयाई नहीं है तो जितनी जल्दी हो उसके समाजिक नयकिस्तापना के लिए उंच और नीच को हमें समाप्त कर देना चाहिए ताकि समाज में सब बराबरी पर आकर के अपना जीवन बसर कर सके इस वेक्ति को देख करके लगता है कि ये क्या इसको समाजिक नयकिस्तापना के लिए क्या इसमें समाज में बराबरी का दर्जा मिला होगा इस वेक्ति को तो इसलिए समाजी के नहे के लिए जो मुख्य सरते हैं वो इस तरह से हैं कि कानून के समक्स समानता होनी चाहिए इसमें तो कोई दोर आए नहीं कानून के समक्स तो समानता है भारत का समिधान में इस तरह का प्रावधान है कानून के सामने सभी एक समान है समानता का दिकार है एर सुपरस्ता का अंत आर्टिकल 17 में किया गया है कोई चुआ चात नहीं होगी चुआ चात की समाप्ति कर दी गई है वो किसलिए की गई है वो जो है ताकि सभी एक समान हो कानून किसी के साथ ना करें किसी के साथ, तो इसलिए कानून के समक्स समानता होनी चाहिए, विशेश अधिकारों की समाप्ति हो, किसी व्यक्ति को अमीर होने के कान विशेश अधिकार प्राप्त है, किसी व्यक्ति को किसी विशेश बड़े गराने में पैदा होने के कान विशेश अधिकार प्र ये सारे के सारे विशेशादिकार समाप्त होने चाहिए, व्यक्ति व्यक्ति है, वो समाज का एक हिस्सा है, समाज का हिस्सा होने के कारण सभी व्यक्ति एक समान होने चाहिए, वही तो समाजिक नय है, जिसमें विशेशादिकार होगा, तो विशेशादिकार का परियोग करके वो दुसरों पर अत्याचार करेगा, न्याए करेगा, तो वहां कहां है सामाजिक न्याए, वहां तो सामाजिक न्याए हो इनी सकता, जहां पर विशेशा अधिकार होंगे, तो इसलिए विशेशा अधिकारों की समाप्ति होनी चाहिए, ताकि सब को न्याए मिल सके, जाती प अब अविसेसाथिकार किसी विश्ए सक्षेच्थर जातिया तर दार पर नहीं मिलना चाहिए kisik को तो इसलिए जाती पर्था का जितनी जल्दी हो सके अंत होना चाहिए ताकि समाज के अंदर नएक इस्थापना की जासके, समाज के अंदर सभी वैक्ति एक समान रह सके, तो इसलिए जाती पर्था का अंत होना चाहिए, पिछडे वर्ग के लोगों को कुछ विशेश विदाय देनी चाहिए, जो समाज का पिछड़ा वर्ग है, जो समाज का निचला वर्ग है, जो समाज का ऐसा वर्ग है, जो सिक्सा से वंचित है, जो स्वास्ते सुविधाओं से वंचित है, जो रोटी कपड़ा मकान की जो गुनवत्ता जिसके पास अभी तक नहीं है, तो ऐसे पिछ अस्ते सुईधाय लेशके, रोजगाल लेशके और अपना जीवनियापन बड़े अच्छे तरीके से कर सके, उस तरह से पिछडे वर्क के लोगों को वीशेश कुछ सुईधाय दी जा सकती है, चाहे सिक्सन संस्थाओं में दाखिले के संदर में, चाहे नोकरियों के संदर मे और चाहे अन्यस्विधाय दे करके उनको आगे आने का स्ववसर उपलब्द करवाया जाना चाहिए, और आर्थिक सुरक्षय देनी चाहिए, आर्थिक सुरक्षय जब तक नहीं मिलेगी, तब तक कोई भी विकास नहीं कर सकता, और जब विकास नहीं करेंगे गरीब आदम तो वो कैसे सामाजी की नए किस्तापना कर पाएंगे, कैसे आगवे बढ़ पाएंगे, कैसे बराबरी कर पाएंगे, तो इसलिए बराबरी करने के लिए जरूरी है कि आर्थिक शुरक्षा मिले, आर्थिक शुरक्षा से मतलब है कि कोई विशेश प्रस्तिती के अंदर, मान परिवार का पालन पोशन करता है उसकी अगर किसी प्रिकार से मिर्त्यू हो जाती है तो उस अंदर में परिवार का क्या होगा तो कुछ ना कुछ तो सरकार की तरब से उनको सुविधाय मिलनी चाहिए उसको आर्थिक सुरक्षय कहेंगे अपंग हो जाए तो उसको सरकार की तरब से सुविधा मिले सुरक्षय मिले तो इस तरह से विर्द हो जाए तो सुरक्षय मिलनी चाहिए तो इसलिए जो अपंग हों, विर्द हों, कमजोर हों, बीमार हों या किसी परिवार के अंदर कोई बहुत ज्यादा इस तरह का कष्ट आए तो उस प्रिस्तिती के अंदर उनकी आर्थिक सुरक्षय की जाने चाहिए कोटिले ने भी अपने अर्थिक सुरक्षय की बात की है, कि राजा का ये प्रमधरम है, कि वो गरीब आद्मियों को, गरीब परिवारों को, अपंगों को, विर्दों को, विकलांगों को, और अन्यकिशि परकार के जो व्यक्ति है, समाज गंदर कमजोर हैं, तो उनको विशे सार्थिक सुर्दा राजा के दोरह दी जानी चाहिए, समान राजनेती का अधिकार प्राप्त करने चाहिए, परदान करना, राजनेती का अधिकार सब को एक समान परदान किया जाने चाहिए, क्योंकि राजनेती का अधिकार के अधिकार नहीं, वो सकती है, राजनेती ही सक तो इसलिए समान राजनेती का दिकार सबी पूल से को मिलने चाहिए, अगर गरीब आजियों को भी समान राजनेती का दिकार मिलेंगे और वो भी चुनाव लड़करकर परतिनीदीतों करेंगे तो अपने समाज का बाला कर सकते हैं, तो इसलिए उनको भी इ tanto लबदे कर वाना चाहिए राजनेती का दिकार मिलना कि उन समीधान में प्रावधान कर देना वो राजनेती का दिकार मिलना नहीं है राजनेती का दिकार मिलना वो है कि राजनेती का दिकार मिलने के बाद वो उनका उपभोग भी कर सके वो उनका परियोग भी कर सके वो उनका लाब भी उठा सके वो है राजनतिक अदिकार इसलिए सब को राजनतिक अदिकार समान रूप से प्लब्द होना चाहिए और आउसर भी मिलना चाहिए समान रूप से प्रिया विद्यार्तियों अभी हम आर्थिक नियाए की बात करते हैं Economic Justice आर्थिक नियाए ये एक तश्मीर देख रहे हैं इसमें दो बच्चे हैं और वो समान IU के है एक समान एस गुरूप है इनका दोनों बच्चों की IU एक समान है इनको देख करके आपको क्या लगता है दो बच्चे हैं एक बच्चा तो लगता है अच्छा खाते पिते घर का पता लगता है कि इनके परिवार की आर्थिक स्थिती कैसी होगी और दूसरे बच्चे का भी पता लगता है कि इसके परिवार की आर्थिक स्थिती कैसी होगी पता लगता है ना एक बच्चा जो जिसने टोपी पहन रखी है मोटा ताजा है वो संपन परिवार का है उसके पास तो इतना कुछ है खाने के लिए पीने के लिए घूमने फिरने के लिए इंज्वाए करने के लिए लाइफ को इतना कुछ है वो सोचता है कि मैं क्या क्या खाऊं मैं ये भी खा खालेता हूं वो भी खालेता हूं क्या क्या खाऊं उसके पास खाने के लिए इतनी चीजे हैं इन्जॉय करने के लिए इतनी सारी चीजे हैं और एक उसी के बगल में एक दूसरा बच्चा है वो सोचता है कि मैं क्या खाऊं क्योंकि उसके पास तो खाने के लिए है ही नहीं अर्थिक न्याय नहीं है, प्रियविद्य आर्थियों, क्या आपको लगता है कि यह न्याय होगा, इस बच्चे के साथ जो कमजोर बच्चा है, जो गरीप प्रिवार से हैं, जी नहीं, यह न्याय नहीं हो सकता, मानो जिवन में आर्थिक तत्तों की महत्वण भूमिका होती है खाना, पीना, रहना, सहना, पढ़ना, लिखना, प्रिवार का आगे बढ़ना सारी चीज़े तो पैसे पराधारित हैं तो इसलिए आर्थिक नियाई से विप्रह प्रत्यक व्यक्ति को अपने जिविको पारजन के लिए समान आउसर प्राप्त होने चाहिए धन का नयाचित बटवारा होना चाहिए क्या इस चोटे से बालक को आपको लगता है कि जिविको पारजन के लिए समान आउसर उपलब्द होए होंगे ये क्या बड़ा होगा, क्या जवान होगा, क्या मजबूत होगा, क्या कर पाएगा लाइफी में, तो इसलिए जीव को पारजन के समान और सरपुलब्द होने चाहिए, कम से कम, मूल बुत जुरूरते तो सभी की पूरी होनी चाहिए, समाज के अंदर वही तो आर्थिक नय हो पहले है काम का दिकार, काम का दिकार मिलना चाहिए, काम का दिकार समयवादी समाजों के अंदर दिया जाता था, लेकिन आजकर पुंजीवादी समाजों ने भी अपने देशों के अंदर अपनी विवस्ता के अंदर थोड़ा बहुत परिवर्तन करके, जो कल्यानकारी राज्ये की स्थापना की है और कल्यानकारी राज्ये के अंतरगत लोगों की मदद करना लोगों को रोजगार देना भी एक राज्यें का और सरकारों का प्रम धर्म माना जाता है तो इसलिए काम कादिकार देना भी एक सरकार का कारिय है आर्थिक नयाय अगर हमें देना है तो उसके लिए काम कादिकार देना होगा जो व्यक्ति काम करने लायक है जो कुशल है उसको अगर काम नहीं मिल पा रहा है तो काम कादिकार होना साहिए काम उसको मिलना साहिए ताकि वो काम करके अपने परिवार को सला सके, अपने परिवार को आगे बढ़ा सके, अपने परिवार को सारी सुक्षुई दाएं दे सके तो इसलिए काम का दिकार प्रतियक व्यक्ति को मिलना चाहिए और ये कर्तब वे जो है, वो सरकार अपनी योजनाओं के माद्यम से इस तरह का कर सकती है मजदूरी नहीं मिलती है तो मेनत नामा नहीं मिलता है तो फिर उस काम का भी कोई फाइदा नहीं होता है काम का फाइदा तभी है ना जब उचित वेतन मिलेगा और उचित वेतन कितना मिले उतना तो कम से कम मिले कि वो अपने परिवार को चला सके ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि 8-10 गंटे किसी वेक्ति से काम करवाय और काम करवाने के बाद केवल उसको इतना मिले कि जो है वो स्याम की एक टाइम की रोटी खासके, दो टाइम की रोटी भी ना खासके, तीन टाइम की रोटी भी ना खा सके क्या वो न्याय हुआ? जी नहीं, वो न्याय नहीं है कम से कम इतना तो उसको मिलना चाहिए कि वो अपने परिवार को चला सके अपने परिवार की जो मौल भूत आए सकता हैं वो पूरी कर सके ठीक ठाक अपना जीवन बिता सके अपने परिवार को आगे बढ़ा सके बच्चों को बढ़ा सके बच्चों के लिए कपड़े और ठीक ठाक से मकान की विवस्था कर सके तो इतना तो वेतन मिलना चाहिए तो इसलिए उचित वेतन पाने का भी अधिकार होना चाहिए उसके साथ में अगर हम आर्थिक न्याए देना चाहते हैं तो आर्थिक सुरक्षा भी मिले जिसके हम पहले भी बात करें थे आर्थिक सुरक्षा अर्थार्द बे सहारा है, बुजर्ग है बुड़े है, विर्द है कमजोर है या अपंग है ऐसे व्यक्तियों को आर्थिक सुरक्षा मिले या किसी परिवार का कोई कमाने वाला जो मुख्य हाथ है अगर वो चला जाता है कोई अक्सिडेंट में या किसी आदसे में किसी परिवार का मुख्या चला जाता है तो ऐसे में परिवार कैसे चलेगा उस परिवार के बच्चों की आर्थिक शुरक्ष्या होनी चाहिए अर्थार सरकार के द्वारा उनकी मदद की जाए ताकि वह भी अपना जीवन ठीक से जी सके जीवन यापन कर सके और बड़ा महतोपुन आर्थिक नहीं के अंतरगत धन का उचित वीतरन है धन के उचित वीतरन से ताजप्रिये है के और अमीर और गरीब के बीच की खाई बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए भारत के समीधान का जो निती निदेशक सिदान्त है उसके अंदर भी यही प्रावदान किया गया है के अमीर और गरीब के बीच के जो अंतर है जो खाई है उसको कम करने का प्रियास सरकारे करेंगी तो इसलिये धन का उचित वीत्रन हो ताकि गरीब से गरीब आदमी के भी मूल बहुत जुरूरते पूरी हो वो अपनी सारी जुरूरते चाहे सिख्सागी है चाहिए वो अपने प्रिवार के स्वास्ते से सम्मंदित है चाहिए वो ठीक ठाक चाहिए एक मकान मना करके एक छत होनी चाहिए जिसके निचे वो प्रिवार रह सके जोगी जोपडियों में और बाहर खुले आश्मान के निचे या चार पाई उपर लगा करके पनी के निचे अगर कोई प्रिवार रह रहा है तो हमारे लिए बड़े सरम की बात है इस तरह की विवस्ता नहीं होनी चाहिए बहुत ज्यादा अंतर नहीं होना चाहिए अमीरों गरीब के बीच में ऐसा नहीं होना चाहिए कि दो समाज अलग ही समाज लगे दो देश अलग ही देश लगे कि एक अमीरों का समाज है और एक गरीबों का समाज है बिलकुल अलग अलग बटा हुआ ऐसा लगे ऐसा नहीं होना चाहिए उन दोनों के बीच की जो खाई है वो कम होनी चाहिए वो इकटे रहे एक दूसरे की म अच्छा बोजन कर सके अच्छे से अपना जीवन यापन कर सके और वो अच्छे से रहेंगे तो कही नो कहींपर उत्पादन में देश को उनका फायदा मिलेगा तो इसलिए धन का जो वित्रन है वो उचित परकार से होना चाहिए अमीर और गरीब के बीच में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए खाई नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि अमीर आदमी और ज़्यादा अमीर होते चले जाएं गरीब आदमी और जदा गरीब वहते चले जाए और इस तरह के अगर व्यवस्ता है तो उस व्यवस्ता के अंदर कहिना कही पर कमी है उस पर पूनर चिंतन करने की आफ सकता है और गरीब आदमियों को भी अच्छा जीवन जीने का अधिकार है और उसके लिए सरकार को प्रियास करने चाहिए सर्मिकों के हितों की रक्षा की जानी चाहिए जो सर्मिक हैं, जो मजदूर हैं, जो मेहनत कस लोग हैं जो रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं उनके हितों की विशेश रूप से रक्षा की जानी चाहिए करोना काल में काफी कष्ट मजदूरों को देखने को मिले जहलने पड़े तो इस तरह के नहीं होने चाहिए मजदूरों के भी कुछ हक होने चाहिए उनके भी हित होने चाहिए और उनके हितों की रक्षया की जाने चाहिए और उस रक्षिया में सरकार का बड़ा महतोपूर बोमी का होती है वो जो यह सर्मिकों की रक्षिया सरकार विशेस मदद करके कर सकती है उसका तरीक तरीक तरी राजनेती की न्याए की बात करते है राजनेती की न्याए वास्तों में एक सक्ती है ताना साही शासन व्यवस्ता में नागरिकों को राजनती का दिकार नहीं मिलते जो राजा अपनी तलवार के दम पर अपनी सक्ति के दम पर सत्ता प्राप्त करता है वही राजा बना रहता है और दूसरा राजा तभी बनेगा जब या तो उसको मार देगा या उसको हरा देगा तभी दूसरा राजा बनेगा और दूसरा बनेगा वो भी तानासाई बनेगा फिर तो इसलिए तानासाई विवस्ता में नागरिकों से नहीं पूछा जाता उसको राजनतिक अधिकार नही जाती, धरम, भासा, लिंग, आधी क्यादार पर बेद भाव के बिना नागरिकों को राजनेती का दिकार मिलने चाहिए, कोण-कोण से राजनेती का दिकार मिलने चाहिए, जैसे के वोट का दिकार है, चुनाव लड़ने का दिकार है, अपने बात करने का दिकार है, सरकार की आलोचना करने का अधिकार है, प्रार्थना पत्र देने का अधिकार है, तो इसलिए नए पालिका के लिए निमन विवस्ताइं हो सकती है, क्या क्या हो सकता है, राजनेतिक नए के लिए परजातांतरिक सासन परणाड़ी होनी चाहिए, परजातांतरिक सासन परणाड़ी है, लोग वोट डेल करके सरकार बनाते हैं, तो ही राजनेती का दिकार है, तो ही व्यक्ति जो है, कोई भी पद प्राप्त कर सकता है, कहीं पर भी नोकरी लग सकता है, कहीं पर भी MLA MP बन सकता है, पर दान मंतरी राष्टमती बन सकता है, तो वो कहां पर बन सकता है, जहां पर बनाती, जनता तभी बनाएगी जब परजाता अंतरिक्सासिन परणाली होगी, तो ही राजनेतिक नए मिल पाएगा। बनाती, जनता अंतरिक नए मिल पाएगा। सभी नागरिकों को मिले और सभी नागरिक उनका उपभोग कर सके, इस तरह के राजनेतिक अधिकार होने चाहिए। बेद भाव की मनाई हो, किसी भी परकार का बेद भाव नहीं होना चाहिए। तो इसलिए बेद भाव होगा तो राजनेतिक समानता का रहेगी, राजनेतिक नए कहा रहेगा। कुछ लोगों को तो रोग दिया जाएगा, कि आप तुनाव नहीं लड़ सकते, आप वोट नहीं डाल सकते, अगर ऐसा होगा तो कहा राजनेतिक नए आए है, वो डालने से भी मना कर दिया जाएगा। तो इसलिए किसी प्रकार का बेदवाव नहीं होना चाहिए, सब को एक समान लूप से राजनेतिक अधिकार मिलने चाहिए। अधिकार जो मिले उनकी सुरक्षा भी होनी चाहिए सरकार के द्वारा सरकार के द्वारा बीच बीच में अध्यन भी करवाए जाने चाहिए कि कौन-कौन लोग और कितने राजनेतिक अधिकारों का उपयोग कर रहे हैं उपयोग कर रहे हैं मज़ा ले रहे हैं और किन-किन लोगों को आज तक राजनेतिक अधिकार नहीं मिले हैं तो इसलिए इस तरह की अध्यन करवाते हुए जिन लोगों को राजनेतिक अधिकार नहीं मिले हैं उनको राजनेतिक अधिकार मुहिया करवाय जाने चाहिए और उनके अधिकारों की सुरक्षय सरकार के द प्रिवर्तन सत्ता परकाविज हो जाते हैं तो ऐसे में संभावना ये रहती है कहीं समाज का जो अल्प संखक वर्ग है अल्प संखक समाज है क्या वो हिस्सा जो है किसी परकार से कष्ट में तो नहीं है उनके जो अधिकार है उनकी अवहलना तो नहीं हो रही है वो उनके वि विशे इस रूप से उनके हागों की सुरक्षिया की जानी चाहिए। अभी प्रियविद्यारतियों हम जान रॉल्स का सामाजी की नहीं का सिदान एंट थियोरी ओफ जस्टिस को पड़ते हैं। यह आप तस्वीर देख रही हैं जो विशे सामाजी की नहीं को बहुत अच्से से प्रिभासित और सपष्ठ किया है तरक संग तरिके से वित्रना आतम नहीं के नहीं की मदेम से तो रोल्स का समाजी के नहीं का सिधान क्या कहता है यदि अब थोड़ी सी देर के लिए आप कलपनाओं में से लिए प्यारे वच्छों और मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आप किस परकार के समाज को पसंद करोगे आप को अगर एक छूट दे दी जाए कि आप कहां पर जनम रहना चाहेंगे किस परिवार में रहना चाहेंगे आपकी छूट है आप अजाद है उस बात के लिए आप बता दीजिए कहां पर रहना चाहेंगे किस परिवार में रहना चाहेंगे निसंदे आपका उत्तर यही होगा जो मेरा उत्तर है और मेरा उत्तर क्या है हम उस तरह के समाज में उस तरह के प्रिवार में रहना चाहेंगे जो सारी सुक्षुधाई मिलती होंगी नियम संगठन हमें विशेश सुविधा संपन स्थान दे दूर से सलाम करें नमस्ते करें हम वहार रहना पसंद करेंगे मोटे तोर पर हमारा उत्तर होगा हम वहार रहना पसंद करेंगे जा दंदोलत हो गाड़ी हो नोकर चाकर हो सुक्षुधाई हो समाज में बहुत उंचा दर्जा हो, बहुत बड़ी इज़त हो, उस परिवार में रहना पसंद करेंगे, करेंगे के नहीं करेंगे, हम सबी की यही रहे हैं, कि हम उसी समाज में रहना पसंद करेंगे, सायद किसी का भी उत्तर यह नहीं होगा, कि मैं गरीव घर में पैदा होना चाहूँगा, उस घर म में रहना पसंद करूँगा जिसके साथ बेदवाउपता हो popping बीभीन परकार का क्या उस जाती में कोई रहना पसंद करेगा नहीं क्या पसंद करेगा रोल्स ने कहा है कि اईसे में अगर मानेजिए सभी व्यक्ति की एक ही पसंद है और वो पसंद है कि सभी व्यक्ति ठाट बाट से उच्छे स्थान पर रहना चाहते हैं समाज में ऊच्छा दर्जा पाना चाहते हैं विशे सुविधाओं का उपभोग करना चाहते हैं गाड़ी नोकर चाकर सुख सुविधाएं धान दोलत सभी जो है बहुत ज़्यादा तो ऐसे में समाज कैसा हो इसके समंद में सभी को अपना अपना बला सोचेंगे फिर तो अपना अपना बला मैंने सोच लिया कि मैं उस घर में रहना चाहूँगा दूसरे ने भी आपने भी सभी ने यही सोच लिया कि मैं उस घर में रहना चाहूँगा सभी ने अपना अप आप अपने बले की बात करेंगं आप अपने दोस्त के भी बले की बात करेंगे। तो प्रिय विद्यार्थियो रोल्स ने कहा है कि इसका एक ही समाधान है और वो समाधान क्या है अज्ञानता का आवरन अज्ञानता का आवरन एक इस तरह का रास्ता है और जॉन रोल्स कहता है कि अब हमें नहीं पता क्योंकि ये विवस्तातों लागों नहीं हो सकती कि एक द तो दनाड्य परिवार हैं, सभी वही पर रहना पसंद करेंगे, तो वो भी धनी नहीं रहेगा अगर इतने सारे वैक्ति वहाँ पर चले जाएंगे रहने के लिए, वो भी गरीब हो जाएगा, तो ऐसे में क्या इस तरह की व्यवस्ता हो सकती है कि सब कोन्याई मिले, गरीब और अमीर के बीच का जो अंतर है, सभी कहां पर पहुँचना चाते हैं, क्या कलपना करते हैं, क्या सोचते हैं, उन सब चीजों से उपर उठ करके, कोई इस तरह की भी सोचेगा, कि जहां पर कोई रहना पसंद नहीं करता है, वो बचे ही ना, उनको इतनी सुक्सुदाएं म मालूम नहीं है, कि हमारा जनम कहां पर होगा, या हम किस समाज में रहेंगे, ये हमारे हाथ में नहीं है, तो हमारे हाथ में क्या है, हमारे हाथ में है, जिस परकार के से हमें ड्र लगता है, उस वर्ग को समाप्त करके, एक जैसी समानता लाई जा सकती है, सभी में, थोड़ ये भी तो विचार हमारे मन में आएगा कि एक गरीब जोपड़ पट्टी में पैदा हो गए तो वहाँ पर रह करके हमारा जीवन कैसा होगा तो हमें उससे सुक्सुदार की जो ख्याल है वो कमाएगा और जो कस्ट दिख रहा है हमें अगर जोपड़ पट्टी में कहीं पैदा हुआ जहाँ पर ना खाने को मिलेगा ना रहने को मिलेगा ना सिक्सा मिलेगी ना स्वास्ते मिलेगा किसी परकार की कोई सुक्सुदार नहीं होगी पीने के पानी की भी बहुत बड़ी अविवस्तार महाँ पर नहीं होगी उनको इतनी सुक्सुधाएं दे दे कि वो भी समाज में बराबरी पर आ करके कड़े हो जाएं और उसके लिए क्या किया जा सकता है कुछ अमीर से ले करके कुछ गरीब की मदद की जा सकती है ताकि समाज के अंदर सभी एक समान रुप से अपना जीवनियापन कर सके बिल्कुल एक समान भी नहीं थोड़ा बहुत अंतर रह सकता है लेकिन गरीब से गरीब आदमी जो समाज के निजवत अदमी है उसको भी अपनी मूल बहुत जरूरत है तो वो कम से गम पूरी कर पाए इस तरह का तो समाज होना ही चाहिए तो इस तरह से एक मातर रस्ता जो है जहां निस्पक्स और नयसंगत नियम तक पहुँचा जा सकता है वो है अज्ञानता का आवरन अज्ञानता का आवरन का मतलब है कि वेक्ति को यह मालूम नहीं है कि वेक्स किसम के परिवार में जनम लेंगे अमीर में गरीब में उंच में नीच में सुईदा संपन में सुईदा विहन में जब हम अज्ञान होंगे तो बुरी स्थीती से सोच विचार करके समाज के नियम और कानून बनाएंगे और समाज के नियम और कानून कैसे बनेंगे वो ऐसे बनेंगे कि उना वही गरिबी बहुत बुरी चीज है गरिबी ने रहनी चाहिए इस तरह का समाज होना चाहिए हमारा कम से कम सबी लोगों की यह जरूरते तो कम से कम पूरी होनी चाहिए जो इसको हम मूल बहुत आए सकता है कहते हैं तो इसलिए अग्यानता के आवरण में सबी ये सुनिस्थित करने की कुशिश करेंगे कि उनके द्वारा निर्मित नीतियां संगर समाज के बलाई के लिए हों उनके लिए लाब प्रद हों क्योंकि उनका समाज में कोई भी स्थान हो सकता है ये नैतिक्ता का नहीं विवेक सिल चिंतन का प्रणाम है ये कोई दया नहीं कर रहे हैं उस समाज के उपर ये हम अपने खायदे के लिए कर रहे हैं ये तरक संगत बात है कि जो है हम कहीं पर भी रह सकते हैं कुछ भी हो सकता है तो इसलिए ये नैतिक्ता से जुड़ा हुआ ना धर्म से जुड़ा हुआ परसन ये परसन जो अतरक्संगत है ये विवेक्सिल चिंतन है और उसका प्रणाम ये है कि समाज के अंदर कोई भी ऐसा दवा कुचला तबका नहीं रहना चाहिए उनको भी उपर सरकार के दुवारा उठाया जाए इस तरह की विवस्ताएं की जाएं इस तरह के कानून और नीतिया निर्मित की जाएं ताकि समाज के लिए पूरे समाज के लिए सब की वलाई के लिए वो बने निसकर्ष रूप से हम कह सकते हैं कि सामाजी की नयाय को हम अंतरद्रश्टी से अनुभाव कर सकते हैं आम तोर पर सब लोगों के साथ समान बरताओ सब को अपना अपना वाजिब हिस्सा मिले विशेस जरूत के लोगों को विशेस ख्यार लखा जाएं इसे सामाजी की नयाय कहा जाता है और नयाय के वैधानिक सामाजी के राजनेतिक और आर्थिक पक्स होते हैं लोक्तांत्रिक व्यवस्था और कानून के सासन में सामाजिक नियाए ज्यादा सुरक्सित रह सकता है जोन नोल्स ने कौन सा सी दान दिया अग्यानता का आवरण जो समाजिक नियाए का वित्रना अत्मक्सित दान थै समाजिक नये का अज्यानता का आवरण में नयाई संगत नियम बनाई जा सकते हैं उससे पूरे समाज के सभी लोगों की बलाई सुनिशीत होगी पुर्णावर्ती के लिए कुछ परसन बोचता हूं अभी ग्रह कारिया से सब्बंदित कुछ परसन नोट कीजिए नयाई के कौन-कौन से पाक्ष होते हैं सपस्ट करें और परसन नमबर दो है जोन नौल्स के समाजिक नयाई के सिद्धान्त की व्याक्या करें इन दोनो परसनों को अपनी कोपी के अंदर नोट करके लिख करके अपने प्राध्यापक से चेक करवाईए पैरे बच्चो आपने बहुत अच्छे से सामाजिक नयाई के दोनो भागों को पड़ा है और मुझे उमीद है कि आप बहुत अच्छे से इसको समझ पाए होंगे और अपने साथ और समाज के साथ नयाए करेंगे और समाज इक नयाए के कुछ आपको जो पहले समझ दी उससे आपकी समझ और ज़्यदा बड़ी होगी आप नयाए पूर्ण समाज की स्थापना में बहुत महतपूर रोल अदा करेंगे अपना कारिया जो है वो करेंगे अपने जीवन में नयाए दुसरों के साथ करेंगे और अपने लिए भी नयाए की मांग करेंगे इसके साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद